हेलो दोस्तों, तो आपने internship और apprenticeship इन दोनों का नाम तो अवश्य ही सुना होगा, लेकिन कभी-कभी बड़ी कन्फ्यूजन रहती है कि आखिर internship क्या है, apprenticeship क्या है। तो आज की इस छोटी सी वीडियो में हम यही बताने की कोशिश करेंगे कि internship और apprenticeship किस तरह अलग-अलग हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो देखिए, जैसा कि internship और apprenticeship दोनों ही आपको एक एंट्री लेवल एक्सपीरियंस देती हैं आपके करियर में। लेकिन अगर हम internship की बात करें तो यह आपकी तीन से छः महीने की हो सकती है, वहीं apprenticeship जो है वह एक से पाँच साल तक की भी हो सकती है। Internship जो है वो आपकी पेड और अनपेड दोनों तरह की हो सकती है, लेकिन अगर apprenticeship की बात करें तो वो हमारी पेड होती है। Internship जो है गवर्नमेंट के द्वारा रेगुलेटेड नहीं की जाती है, वहीं apprenticeship जो है वो हमारी रेगुलेटेड की जाती है गवर्नमेंट के द्वारा। Internship के लिए एक चीज़ और बोली जाती है कि लर्न बिफोर यू अर्न, वहीं apprenticeship के लिए जो बोला जाता है अर्न व्हाइल यू लर्न. इसका क्या मतलब होता है? Internship में हम बोलते हैं लर्न बिफोर यू अर्न, यानी आप कमाने से पहले उसको सीखते हैं। आपको इंडस्ट्री लेवल का एक्सपीरियंस दिया जाता है और उस तरीके से सिखाया जाता है कि किस तरह इंडस्ट्री हमारी वर्क करती है। लेकिन अगर वहीं apprenticeship की बात करें तो एक हमारा स्किल बेस्ड है, इसमें आपको इंडस्ट्री के अंदर उस चीज़ को काम करके और आप किसी एक स्पेसिफिक स्किल पर काम कराया जाता है, इसीलिए इसको बोलते हैं अर्न व्हाइल यू लर्न, यानी आप कमा भी सकते हैं सीखने के दौरान। Internship में आप कैरियर के बारे में और ज़्यादा एक्सप्लोर करते हैं कि क्या-क्या हमारे कैरियर हो सकते हैं, लेकिन अगर आप apprenticeship करते हैं तो आपको फिर धीरे-धीरे उसी में कैरियर बनाना रहता है। तो ये कुछ apprenticeship और internship के पॉइंट थे जो हमने आपके साथ डिस्कस किए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो से जुड़ी कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट में बता सकते हैं। हम मिलेंगे किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।